नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में आप सीटेट दिसंबर 2021 के दिनांक 23 दिसंबर शिफ्ट के पेपर के अंग्रेजी पार्ट का कम्प्लीट सलूशन देखने जा रहे हैं यदि सीटेट दिसंबर 2021 में सभी शिफ्टों के पेपर के complete solution को देखना चाहते हैं तो इस वीडियो के समाप्त होने के बाद से आप इस वीडियो का description जरूर चेक करिएगा और अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा सीटेट की बेहतरिन तरीके से तैयारी करने के संदर में चले दोस्तों आज के इस महतोपून वीडियो को प्रारम करते हैं प्रश्ण संक्या 121 से 128 तक दिये गए पराग्राफ पर अधारित पूछा गया था चले जल्दी से पराग्राफ को पढ़ लेते हैं He increased the power of man Read the epitaph of what's grave James Ward के कबर की बात की जा रही है James Ward के कबर पे जो एक तरीके से समाधी लेख लिखा गया है Epitaph का मतलब समाधी लेख होता है उसको पढ़िए आपको ये एहसास होगा कि उसने मनुश्यों के सक्ति को बढ़ा दिया है आगे पढ़िए No better word can summarize the importance of the work done by James Ward यानि कि कोई भी ऐसा word नहीं है जो की महत्वपून कारे जो की James Ward के द्वारा किये गए है उनको summarize किया जा सके आगे पढ़िए the father of steam power यानि उनको father of steam power कहा जाता है क्योंकि उन्होंने ही भाप engine की खोज की थी पहली बार इसलिए भाप शक्ती का जनक उनहीं को कहा जाता है His invention of the steam engine greatly enhanced the speed of transportation besides paving the way of other type of energy that were to follow soon यानि कि उनकी ये द्वारा जो steam engine की खोज की गई थी उसने transportation के speed को काफी हद तक बढ़ा दिया था besides the paving of the way other type of energy that were follow soon और इसके अलामा जो अन्य प्रकार की energy थी वो उसको बहुत जल्दी follow नहीं कर पाएगी एक तरीके से नहीं कर पा रही थी आगे पढ़िए in short it marked the opening of the industrial revolution यानि कि संचेप में ये कहा जा सकता है कि इसने मतलब कि किसने जो भापी जन की खोज हुई थी उसने industrial revolution के लिए रास्ते खोल दिये थे आगे पढ़िए James Ward was born on 19th January 1736 यानि James Ward का जन्म 19th January 1736 इस्वी में Scotland के Greenock जो की Glasgow के नजदीक है वहाँ पर हुआ था His father was a master craftsman उनके पिता एक master craftsman थे and merchant engaged in the shipping trade और एक shipping trade में वो engaged थे मतलब उस पर भी वो काम कर रहते थे आगे पढ़िए young James thus found himself यानि कि young मतलब की छोटा जो James Ward था वह found himself अपने आपको पाया surrounded by his father's tool right from childhood मतलब की बिल्कुल बजपन सही जो young James Ward थे उन्होंने अपने आपके चारों तरफ जो उनके पिता के tools थे हतियार थे औजार थे उनसे घीरा हुआ पाया आगे पढ़िए he took to them like a fish to water and revealed in constructing this with his own hand he took to them मतलब उसने उन्हें लिया like a fish मतलब एक मचली की तरह to water मतलब की जिस प्रकार मचली बिना water के परशान हो जाती है चट पटाने लगती है उसी प्रकार से उन्होंने भी उन सभी ओजारों को लिया एक तरीके से यहां पर एक तरीके से अलंकार दिया गया है कि जिस प्रकार मचली चट पटाती है पाने के बिना वो भी उन ओजारों की मिना छट पटा रहे थे, इसका सेंस हुआ ठीक है, आगे पढ़िये, and revealed in constructing things with his own hand, his delicate health, delicate health means, delicate का मतलब होता है, नाजुक, health made his parents reluctant, reluctant का मतलब होता है, एक तरीके से संकोच करना, संकोची होना, to send him to a formal school, मतलब कि उनका जो नाजुक स्वास्ते था, उसकी वज़े से उनके माता-पिता संकोच कर रहे थे, उनको एक formal school में भेजने के लिए, ठीक है, his provided him greater opportunity, माफ किजिगा, this provided him greater opportunities for self-learning, जब उनके माता-पिता संकोच कर रहे थे, तो वह school नहीं जा पाए, जिसकी वज़े से उनको बहतर एक opportunity मिला, self-learning के लिए, यानि खुद से सीखने के लिए, ठीक है, आगे पढ़िए, his skills and inventiveness, यानि कि उनके जो कोशल था, और जो खोज करने की प्रवित्ती थी, become evident at an early age, यानि कि उनके सुरुवाती वर्सों में ही प्रमाण साबित हुआ, उनके skill और उनके एक तरीके से खोज करने की प्रवित्ती के द्वारा, ठी the lead of cattle being lifted up by steam and inferring the power of steam there upon is probably apocryphal, apocryphal का मतलब होता है, एक तरीके से संदे होने के sense में यहाँ पर यूज किया गया है, but there is no doubt about his ability, लेकिन उनके योगिता में कोई भी शक नहीं था, आगे पढ़िए, since an early age, to come up with starting improvement on any machine that he chose to study, he was to leave his mark of creativity even on fields not connected with engineering, अब चलिए अब प्रशनों को हम लोग देखते हैं, पहला प्रशन दिया गया, read the following statement and select the correct option, चारों विकलगों को पढ़िए और कौन सा सही है आपको बताना है, James Wart's influence was confined to the invention of the steam engine, यानि कि ये कहा जा रहा है कि James Wart का जो प्रभाव था, केवल steam engine, भाप engine के खोज तक ही सीमी था, ये विकलब गलत है, क्योंकि उनके द्वारा कई और खोज किये गए थे, आगे पढ़िए, James Wart was considered dullard by his neighbors, दूलार्ड का मतलब यहाँ पर इस sense में यूज किया गया है, कि मंद बुद्धी, मतलब कि उनके जो पडोसी थे, वो उसे मंद बुद्धी मानते थे, तो इस प्रकार का कोई भी जिक्र परग्राफ में नहीं किया गया है, तो हम लोग गलत मान करके चलेंगे, तीसरा देखे, James Wart's Delicate Health, Delicate का मतलब यहाँ पर नाजुक हेल्थ की बात की गई है, Proved a Blessing in Disguise, यानि कि उनका जो एक तरीके से खराब सेहत था, उनके लिए एक तरीके से वर्दान साबित हुआ, ठीक है, मतलब उनका खराब सेहत के भेस में ये वर्दान था उनके लिए, तो ये विकल्प बिल्कुल positive था, क्यो positive था, क्योंकि खराब सेहत के वज़े से उनके माता-पिता संकोच करते थे, उसको formal school भेजने के लिए, और चुकी जब वो formal school नहीं जाता था, तो जो पिता के जो ओजार थे, उनी से घिरा रहता था और उनी से खुद से self-learning करता था, तो ये positive था paragraph के नुसर, चौथा देखिए, James Wart's parents were keen to send him abroad, मतलब कि James Wart के जो माता-पिता थे, वो उतसुक थे, चाहते थे कि वो abroad जाए, लेकिन ऐसा कहीं भी ने mention नहीं किया गया है, वो formal school तो जा नहीं पा रहा था, abroad कहां से जाएगा, तो देखिए, दिये गए विकल्प कहा जारा, इस वज़े से गलत हो जाएगा, चौथा देखिए, C is true, देखिए, C हमारा true था, और A is false, A हमारा false था, तो option number 4 इसका बिलकुल सही उत्तर हो जाएगा, दिये गए paragraph के नुसर, option 4 सही भी कल्प है, अगला प्रशन दिया गया है, which of the following option is true, पहला statement देखिए, James Wart's invention of the steam engine foreshadows the industrial revolution, यानि कि James Wart के द्वारा steam engine जो खो जागया, वो industrial revolution यानि ओध्योगिक क्रांती के लिए एक तरीके से चाया सावित हुआ, तो ये विकल्प बिलकुल positive है, ये mention भी किया गया था paragraph में, तो option number 1 इसका बिलकुल सही जवाब हो जाएगा, अगला प्रशन पुछा ग पहले जल्दी से पढ़ लेते हैं, क्या कहा जा रहा है, James Wart was rewarded for his effort by the state authority, यानि ये कहा जा रहा है कि राजिस सरकार के द्वारा उनके खोज के लिए, उनके प्रयास के लिए उनको reward दिया गया, तो ऐसा कहीं भी paragraph में mention ने किया गया, इसे गलत मान करके चलेंगे, दूसरा दे A and B are false, इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा, अगला प्रशन पुछा गया था, select the option which is true according to the passage, यानि paragraph के नुसर कौन सा option सही आप से पुछा जा रहा है, पहला देखिए दिया गया है, James Wart left his mark of creativity on different fields, यानि कि उन्होंने अपने स्रिजनात्मक्ता का छाप अलग अलग छे function के एक तरिके से functions को बढ़ा सकते थे, ठीक है, तो option number two भी इसका सही हो जाएगा, तीसरा देखिए, James Wart's parents worried a great deal about his health, उनके माता पिता, उनके स्वास्त को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंती थे, ये भी बिल्कुल paragraph में mention किया गया है, चौथा देखिए, what is considered the father of modern science, यानि कि जो James Wart है, वो modern science के जनक माने जाते हैं, तो ये गलत है, उनको भाप शक्ती, यानि कि एक तरिके से esteem, power का जनक माने जाता है, तो ये वला गलत था, अब देखिए, A, B, C और सही है, A, B और C सही है, तो दिये गए बिल्प में देखिए, option number four, A, B and C are all true, इसका सही जवाब ह जाएगा, अगला प्रशन पूछा गया था, which of the following word has the same meaning as the word evident, as used in the passage, evident का मतलब यहाँ पर प्रत्यक्ष के तोर पर लिया गया है, तो इससे मिलता जूलता आप देखिए, option number two clear हो जाएगा, option two इसका बिल्कुल सही जवाब है, यहाँ पर passage में देखिए, his skills and inventiveness become evident at early stage, यानि कि उसके early age में, सुरुआती वर्षों में ही, यह प्रत्यक्ष रूप से, यानि कि साफ साफ तोर पर दिखने लगा कि उसके कोशल और उसका किस प्रकार से, खोज के प्रती रुजहान है, तो यहाँ पर देखिए, evident का मतलब प्रत्यक्ष रूप से दिखना, या फिर साफ सा जैसे वहाँ पर clear सही उत्तर हो जाएगा, अगला प्रेशन पूछा गया था, which of the following word is the antonym of the delicate as used in the passage given below, जो passage में delicate word यूज किया गया है, जो कि नाजुक के sense में आया हुआ था, तो इसका opposite यानि कि विलोम आपसे पूछा जा रहा है, तो इसका विलोम हो जाएगा robust, रोबस् का मजबूत हो जाएगा, option two बिल्कुल सही उत्तर है, अगला प्रेशन पूछा गया था, which part of speech is the underlined word in the phrase, यानि दिये गया फ्रेज में जो underlined शब्द है, ये कौन सा part of speech है आपसे पूछा जा रहा है, देखिए यहाँ पर sentence दिया गया, decisively influence its course, यानि कि उसको एक तरीके से न नायक रूप से, ठीक है, और किसी को प्रभावित करना, प्रभावित करना ये वर्ब है, किसी को आप प्रभावित करना है, तो ये वर्ब है, ठीक है, तो वर्ब की विसेस्ता बता रहा है, decisively, और जो शब्द वर्ब की विसेस्ता बताता है, वो क्या होते हैं, adverb होते हैं, तो option number 4 इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा option 4 सही जवाब है अगला question पूछा क्या था which part of the sentence given below contains an error यहाँ पर देखे she found it difficult to cope up with the volume of work assigned to her तो यहाँ पर option B में गलती है to cope up with इसमें गलती है तो option number यहाँ पर देखे option 3 इसमें B दिया गया है तो तीसरा विकल्प इसका बिल्कुल सही जवाब है दोस्तो प्रशन संख्या 139 से 135 तक दिये गए paragraph पर दारिता तो चली जल्दी से paragraph को पढ़ लेते हैं I am happy to associate myself with the unwilling of the statue of Sri Birsamunda a legendary figure in the history of our struggle for freedom हमारे स्वतंतरता संग्राम के एक महतवपूर्ण व्यक्तित्व स्री बिरसा मुंडा जी के मूर्ती के अनावरण पर खुद को जोड़ना मेरे लिए सौभागे का विशय था He is well known as an early advocate and exponent of tribal rights and as an indo-mediable fighter against the foreign rule and operations तो यहाँ पर इसका meaning यह हो जाएगा कि उन्हें आदिवासी अधिकारों के सुरुवाती अधिवक्ता और प्रतिपादक के रुप में जाना जाता है और विदेशी शासन और उत्पिर्णन के खिलाफ एक इंडो ग्लोबल फाइडर के रुप में जाना जाता है यानि कि यहाँ पर बात की जा रही है कि जो आदिवासी विद्रों का गठन हुआ और अपनिवेशक सासन के महतोपूर्ण पहलूऊं के पारे में जादा लोगों को नहीं पता है कि इस आसपेक्ट के बारे में जो उनसे जुड़े हुए है यानि कि विरसा मुंडा इनमें से एक महतोपूर्ण मुवम्मेंट जो की 19th century में चोटा नागपूर रिजन से शुरू किया गया था उसके एक तरीके से उसके रिप्रेजेंटेटिव थे आगे पढ़िए यानि कि ये कहा जा रहा है कि उनके द्वारा जो एक यूनिक फ्रीडम इस्ट्रगल के अंतरगत जो फेज इस्टार्ट किया गया था वो एक डिसाइसिवली इन्फ्लूएंच्ड मतलब कि वो एक निर्नायक प्रभाव साबित हुआ ठीक है हमें कॉंसास करने के लिए हमें जागरू करने के लिए ट्रिबल इस्टूज के बारे में जानने के लिए और उनको हौल करके नेशन बिल्डन करने के संदर में बिर्शा मुंडा रोज फ्रॉम दे लोएस्ट रैंक औफ पिजेंट्स टू मोबिलाइज पिपल अगेंस्ट दे अप्रोप्रियेशन ओफ ट्राइबल लैंड अडिस इंटिग्रेशन ओफ दियर वे ओफ लाइफ, एकनॉमी एंड कल्चर बाई दा कोलोनियन सिल्च्टम इसका मतलब यह हुआ कि बिर्शा मुंडा आदिवाशी भूमी के विन योग और आपनिवेशक व्यवस्था द्वारा उनकी जीवन सहली अर्थ व्यवस्था संस्कृति के विगठन के खिलाफ लोगों को संगठित करने के लिए किसानों के सबसे निचले पद से उठे थे यानि कि उन्होंने आधुनिकरण और दमनकारी जमिदारी विवस्था के नाम पर शिकारी प्रवित्यों के खिलाफ लड़ाई लड़ी जिसमें आदिवासी विवस्था कि भावना का अहवाहन किया गया जिसमें सादगी की विशेषता थी अत्यचार की अनुपर्तिस्थी और प्रकृति के साथ सदबाव में रहना था यानि कि उन्होंने अपने समाज और संस्कृति के प्रतीक मिद्कों को इस्तिमाल किया और लोगों को विदेशी शाषन के उत्पिणन और अन्याय के खिलाफ उठने के लिए एक रैली इस्थन बन गया थे His movement was also infused with the spirit of religious reform, social justice and cultural regeneration यानि उनका आंदोलन धार्मिक सुधारों, समाजिक नयाय और समाजिक सांस्कृतिक उत्थान की भावना से भी जुड़ा हुआ था He fought against the British rule, suffered imprisonment and subsequently became a martyr यानि कि उन्होंने British शाषन के खिलाफ लड़ाई लड़ी और जेल गया और बाद में शहीद हो गया Through his struggle, he became a cult figure, a part of the folklore and was even defined by the people as धर्ती अबबा और बिर्सा भगवान यानि कि अपने संगर्स के माध्यम से वे लोक कथाओ का एक हिस्सा बन गए और यहां तक की लोगों के द्वारा उन्हें धर्ती अबबा या फिर बिर्सा भगवान के रूप में परिभाशित किया जाने ल who fought against the Harris and authoritarian British regime यानि कि एक उलेखनिय प्रशिद व्यक्ती जिसने कठोर और सत्तावादी बिर्टिस शाषन के खिलाफ लड़ाई लड़ी ऑप्शन नमबर 4 बिलकुल सही उत्तर है अगला प्रशन पूछा गया था the following statements and select the correct option दोनों यहाँ पर statement को पढ़ना और कौन सा सही है वो आपका उत्तर होगा पहला दिया गया है it was difficult for the British government to subdue बिर्शा मुंडा यानि subdue का मतलब होता है वर्श में करना यानि कि British government के लिए बिर्शा मुंडा को एक तरीके से वर्श में करना कठिन था तो यह विकल्प के बिलकुल सही है इस paragraph के नुसर दूसरा देखिए बिर्शा मुंडा इसका बिलकुल सही हो जाएगा यानि दोनों सही है तो option no.4 देखिए बोथ a and b are true option 4 इसका बिलकुल सही उत्तर है अगला प्रेशन पूछा गया था the author present बिर्शा मुंडा एज यानि कि जो लेखाक है उसने बिर्शा मुंडा को किस प्रकार से प्रेजेंट किया है तो एक द इनके दुबरे ये कहा जाता था बहाना कहा जाता था कि हम खेती को एक तरीके से आधुनिकरण की तरफ ले जाएंगे देवर मॉडरनाइजिंग और एग्रिकल्चर ओप्शन no.4 इसका बिलकुल सही जवाब हो जाएगा पराग्राफ के अनुसार अगला प्रेशन पूछा जो शब्द होगा वो ब्रेव होगा आपने सुना होगा सक्तिमान जब आता था बचपन में अदभुत अदम में साहस की यानि अदम में किस सेस में आया है बहादुरी के सेस में आया है तो option no.4 ब्रेव इसका बिलकुल सही जवाब है अगला प्रेशन पूछा गया था which of the following word is the antonym of the word foreign used in the para 3 foreign मतलब यहाँ पर एक तरीके से विदेशी के sense में आया हुआ है और native मतलब की इस्थानिये होता है जैसे native language आप लोग बोलते है मातरी भासा इस्थानिये भासा ठीक है तो option no.4 native इसका सही जवाब है अगला प्रेशन पूछा गया था which part of the following sentence contains an error दिया गय he told me that he will not come because his mother was not keeping well तो यहाँ पर देखिए इस वाले पार्ट में गलती है option no.2 जो होगा देखिए दूसरे वाले विकल्प जो है यह बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अगला प्रेशन पूछा गया था which one of the following is not true यानि दिये गया चारों विकल्पों में से कौन सा सत्य नह होता है भाषा का जो कौशल होता है वो एक लेंग्वेज से दूसरे लेंग्वेज में ट्रांसफर होता है कैसे इसको समझिए जैसे कि देखिए लेंग्वेज इसकिल में क्या क्या आते है सुनना बोलना पढ़ना और लिखना तो आप अगर किसी एक लेंग्वेज में सुन यानि एक language का skill जो आपने सीख लिया है, वो दूसरे language में भी transfer होता है, तो पहला विकल positive था, इस वज़े से आपका उतर नहीं होगा, क्योंकि आपसे negative sense not true वाला पूछा गया है, ठीक है, दूसरा देखे, every child has the capacity to learn many languages if opportunity and due time is given, यानि कि एक प्रतेक बच्चे में कई भासाओं क को सीखने की छमता होती है, अगर उसको मौके दिये जाए, and due time दिया जाए, तो ये भी विकल बिल्कुल positive है, क्यों, अब यहाँ पर opportunity का मतलब यह हो गया, कि उसको natural वातावन दे दिया जाए, देखे, बच्चे को Hindi language सिखाने के लिए, या फिर उसकी मातरी भासा सिखाने के कोई अतरिक्त प्रयास नहीं करना पड़ था, किवल उसको opportunity दी गई, उसको उस प्रकार का वातावन दिया गया, तो जब एक language को वातावन के मादम से सीख ले रहा है, तो दो तीन language भी वातावन के मादम से सीख लेगा, या फिर अगर उसको communicate करने का मौका दिया जाए, opportunity द उसको सीखने के लिए उसको कभी-कभी translate करना पड़ता है mother tongue में, अब माल लिजिए mother tongue बच्चे को नहीं आता, उसको मातरी भासा नहीं आता, तो क्या वो foreign language सीख पाता, जो cutting words है, क्या वो मातरी भासा में उसका एक तरीके से हिंदी अनुआद कर पाता, नहीं कर पाता, तो यहाँ पर mother tongue जो है, वो help कर रहा है, कैसे second और foreign language सीखने में, तो यह भी positive था, आपका उतर नहीं होगा, एक ही विकल्प बचा, option number 3 देखिए, option number 3 है कह रहा है, कि mother tongue interferes the learning of second language, यानि कि जो mother tongue है, वो दूसरी भासा को सीखने में बाधा हुत्पन करती है, जो कि विकल्प बिल माध्यम से कोई सिक्षार्थी जो है, वो पढ़ना सीख रहा है, तो यह developmental process है, यानि कि विकास सम्मंदी प्रक्रिया है, option number 2 इसका बिलकुल सही जवाब होगा, अगला question पुछा कह था, when a child learns a language as a second or third language, it is assumed at, मतलब कि अगर एक बच्चा कोई एक language को सीखता है, जो कि उसकी द्वितिये या फिर त्रितिये भासा है, पहली भासा तो उसकी मातरी भासा होगी, इसके अलावा कोई language सीखता है, जैसे कि मालिज हिंदी किसी की मातरी भासा है, और अंग्रेजी वो सीखता है, और उससे पहले कोई एक और language सीख चुका है, यानि कि अंग्रेजी अब उसक क्या कहा जागा it is assumed as मतलब कि ये क्या माना जाएगा तो देखिए option number 4 language learning इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा क्योंकि language acquisition जो मातरी भासा होती है उसे हम लोग अरजित करते हैं क्योंकि विशेश कोई प्रयास नहीं किया गया था उस भासा को सीखने के लिए बच्चा जन्म सही अपने माता पिता अपने परिवार और अपने समाज के संपर्क में था जिससे उसको वो वातावरण मिला कि वो हिंदी बोलना सीख गया अगर कोई बच्चा अमेरिका में पैदा होगा ग्रेमेटिकल स्ट्रक्चर्स होते हैं उसके मादयम से वो सीखेगा दूसरी या फिर तीसरी लेंग्वेज तो ये लेंग्वेज लर्लिंग कहलाएगा ऑप्शन नमबर चार सही उत्तर होगा अगला प्रशन पूछा क्या था यानि कि कहानियों का उप्योग करने के संबंध में निमलिखित में से कौन सा तरीका उप्योगत है भासा कक्छा में तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नमबर तीन इस्टोरी टेलिंग एज और स्ट्रेटजी यानि कि एक रणीती के रूप में कहानी सुनाना बच्चे को कहानी के माध्यम से खेल के माध्यम से ही प्रात्मिक इस्तर पे सिख्छा दी जाती है तो यहाँ पर उसको बेवज़ा कहानी नहीं सुनाई जाएगी a teacher of class fourth gave lots of sentences with word like to, in, into, with, for and then learners notice these words which the teacher named them as position words मतलब कि एक class 4 की सिक्षी का है जो कि बच्चों के सामने ये word बोल रही है जैसे कि to, in, into, with, for और उसके बाद से learners जो है जो सिक्षारती है वो ये notice करते हैं कि सिक्षी का इन सब का नाम position words बता रही है यानि कि इस्थिती शब्द बता रही है आगे पढ़िए later she gave them some more sentences इसके बाद से जो teacher है उनको कुछ और sentences वाक्य देती है in which the learners are asked to write these position words जिसमें सिक्षारतीयों को कहा जाता है कि आप इन position words को लिखिए और अंत में सिक्षी का के द्वारा ये कहा जाता है कि ये सभी words preposition कहे जाते है what is the strategy known as यानि कि जो सिक्षी का रणीती अपना रही है उसे क्या कहा जाएगा तो इसका सही उतर हो जाएगा option number 3 consciousness raising यानि कि एक तरीके से बच्चों का ध्यान अपनी और आकरशित कर रही है उनमें उत्सुकता पहले विक्सित कर रही है कि आखी ये words क्या बोले जारे है यानि कि multilingualism policy किया है multilingualism को हिंदी में बहु भाशिकता कहा जाता है यानि कि अलग अलग प्रिष्ट भूमी से आय हुए बच्चे की मातरी भासा अलग अलग हो सकती है तो सभी को एक तरीके से बहु भाशिकता को जोड देना बहु भाशिक्ता का एक तरीके सभी के भाशाओं को सभी के local languages को महत्व देना ही बहु भाशिक्ता है इसमें कहीं न कहीं interaction के मादेम से बच्चे एक दूसरे की mother tongue को सीख सकते हैं तो इसलिए NCF 2005 बहु भाशिक्ता को एक संसाधन के रूप में देखता है अब चलिए ये सभी जो properties मैंने बता ही जिस भी option में होगा वहीं आपका उत्तर होगा चोथा विकल्प दिया गया है mother tongue as medium of primary level and English as medium of upper primary level ये कहा जा रहा है कि primary level पर प्रात्मेक इस तर पर mother tongue होना चाहिए और upper primary इस तर पर English होना चाहिए यहाँ पर multilingualism का मतलब ये कत्ताई भी नहीं है कि आपको सभी भासाओं को सीखना है बस आप इतना interaction के माद्यम से used to हो जाइए कि कम से कम class में उनके भासा को लेकर कोई बाधा ना हो किसी अधिगम प्रक्रिया के दौरान तो यहाँ पर ये कहा जाना तीसरी option में कि English सीखने के लिए और state language और हिंदी from foundational stage जबकि यहाँ पर कहीं भी mother tongue की बात ही नहीं की गई है हो सकता है कि किसी ऐसे राजे के छात्रों जहाँ पर हिंदी mother tongue ना हो हो सकता है कि वहाँ पर English भी mother tongue ना हो और state language भी उनका mother tongue ना हो किसी गाउन दी हात से आते हो तो यहाँ पर mother tongue की सबसे ज़्यादा बात होनी चाहिए बहु भासिकता में भी बच्चे की mother tongue को ही preference दी जा रही है दूसरा विकल देखिए all children learn in the state language as medium of instruction and learn English and Hindi ये भी गलत है क्योंकि यहाँ पर mother tongue की बात नहीं की गए देखिए state language अलग हो सकता है और mother tongue अलग हो सकता है आप देखेंगे कि किसी राजे की जो भासा होती है आधिकारिक भासा होती है कई बार देखा गया कि जो गाउ देहात में जो बोली होती है जो state language से अलग होती है मतलब थोड़ा सा उसमें विकार रहता है तो यहाँ पर mother tongue की बात होनी चाहिए ना कि state language की बात होनी चाहिए इस वज़े से ये विकल गलत हो गया पहला विकल फी बचा यहीं आपका सटीक उत्तर होगा देखे क्या कहा जा रहा है यहीं बात बिल्कुल यहीं मैं बात कह रहा था कि mother tongue की बात होनी चाहिए कि सबी बच्चे अपनी जो schooling है वह mother tongue से सुरू करते हैं home language mother tongue या फिर home language and add more languages as they progress और जैसे जैसे वह एक तरीके से विकास करते जाएंगे तो वह other language को add करते जाएंगे कहने का मतलब कि पहले mother tongue ले करके वह school में आए और उसके बात से जब अन्य बच्चे का mother tongue कुछ अलग हुआ तो interaction करेंगे जब वो तो कहीं न कहीं वो add करेंगे उस language को तो यहीं process कहा जा रहा है option number one में और यहीं आपका बिल्कुल सही उत्तर भी हो जाएगा अगला question पूछा कहा था What is the status given to Hindi language in the constitution of India यानि कि भारतिय सम्विधान में Hindi language का status क्या है तो यह official language है option to इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अगला question पूछा गया था Errors of the learners during the early year यानि कि शुरुवाती वर्सों में बच्चों के द्वारे जो गलती की जाती है उसको किस sense में कहा जाया सकता है आपसे पूछा जा रहा है पहला देखिए दिया गया है Should be corrected then and there मतलब कि जैसे ही वो गलती करते हैं बच्चे तुरंत उसको सही कर देना चाहिए ये विकल्प negative है क्यों negative है? क्योंकि अगर आप केवल सही कर देंगे और बच्चे को नहीं बताएंगे कि गल्ती क्यों हुई है या फिर उस concept हो सकता है कि बच्चा concept को समझा ही ना हो और उसके वज़़ा से गल्ती हुई है और आप सिर्फ उससे correct कर रहे है यानि कि वो गल्ती भविशे में भी दोहराने की संभावना रहेगी जब तक कि उसका doubt clear नहीं होगा तो पहला विकल्प negative था आपका उतर नहीं होगा दूसरा देखे should not be corrected at all यह तो बिल्कुल ही negative है मतलब कि बच्चा गल्ती किये जा रहा है आप उसको correct नहीं कर रहे है यह ऐसे sense में दे रहा है इस वज़़े से negative था आपका उतर नहीं होगा चौथा देखे should be corrected through imposition and drill imposition का मतलब होता है आरोपण मतलब कि बच्चे पर आप आरोप लगाईए कि तुमने गल्ती की है and drills उसके बाद से अभ्यास के माध्यम से उसको सही कराईए तो यह थोड़ा negative sense दे रहा है देखे बच्चा कोई चोरी नहीं किया कि आप उसको आरोपण लगाएंगे तो इस प्रकार के sense हमेशा negative होते है NCF 2005 के दिये गए guidelines के नुसर तो यह कभी भी आपका उत्तर नहीं होगा ठीक है और एक ही विकल्प बचा option number 3 should be brought to their notice through practice यानि कि उनके संग्यान में लाएंगे notice का मतलब संग्यान अब देखिए यहाँ पर संग्यान वर्ड बहुत important है क्योंकि संग्यान में लाने का मतलब जीन पिया जी यह कहते है कि बच्चे के संग्यानात्म विकास के सिदान्त में कि बच्चे अपने ग्यान का रचना स्वेम कर रहे हैं और चुकी आपने उनके संग्यान में ला दिया तो चुकी अब उनको पता चलगा कि मैंने यह गलती किया तो अब वो नए तरीके से अपने ग्यान की रचना करेगा तो कहीं न कहीं यह चीजे उसके लिए favorable हैं कि आप भविश्य में यह गलती करने कि समावना कम रहेगी क्योंकि बच्चा खुद के अनुभाव से सीखा है और खुद के अनुभाव से गलती को सुधार किया है और उसके बाद से जब वो प्रैक्टिस करेगा तो निश्ची तोर पर उसका जो एक तरीके से गलती कर रहा था वो गलती अब दूर हो जाएगा तो option no.3 इसका बिल्कुल 60 कुत्तर होगा अगला question पूचा गया था एक सिख्ची का है कच्छा 5 की उसने छात्रों को एक ग्रूप में discussion करने के लिए बोला और उसके बाद से जो topic था कि आप क्या पसंद करते हैं और क्या पसंद नहीं करते हैं उसके बाद से उन्होंने इसे ideas को कुछ sentences में लिखने के लिए कहा उसके बाद से कहा जा रहा है students noted down their ideas चात्रों के द्वारा उनके idea लिखे गए developed an outline एक outline विक्सित किया गया and wrote a paragraph और एक paragraph लिखिए ये teacher के द्वारा बोला गया ठीक है और what would you call this approach to writing यानि कि इस writing के approach को आप क्या कहेंगे तो ये process approach to writing है यानि कि process के तहत बच्चे write कर रहे हैं जैसे कि पहले उनके द्वारा discussion किया गया था ग्रूप में discussion करने के बाद से वो एक तरीके से उनका idea जो था वो उनका develop हुआ उसके बाद से वो जो developed idea है उसको वो write down कर रहे है तो ये process approach to writing है option number 2 इसका बिल्कुल सही जवाब होगा अगला प्रशन पूचा गया था a teacher collects the instances instances के मतलब होता है उदाहरण of learning and performance of learners and makes a note of them to report in the assessment record what is the assessment process known as यानि कि एक teacher है जो कि बच्चे किस प्रकार से सीख रहे है और उनका performance कैसा है सिक्षार्थियों का उनके प्रती एक notes त्यार कर रही है कर रहा है त्यार कर रही है या फिर कर रहा है उनके assessment record को त्यार करने के संदर में तो ये पूछा जा रहा है कि what is this assessment process known as यानि कि ये assessment का process क्या कहलाएगा ये record क्या कहलाएगा तो ये portfolio assessment कहलाएगा क्योंकि बच्चे के सैक्षिक जो प्रगती होती है उसको portfolio में ही maintain किया जाता है option 1 इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अगला प्रशन पूछा गया था which of the following methods of language teaching is learning outcome focused यानि कि भासा सिक्षण की निमलिकित में से कौन सी विधी सीखने के परिडामों पर केंदरित है तो ये है competency based language teaching यानि कि योग्यता आधारित भासा सिक्षण option 2 इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा अगला प्रशन पूछा गया था a teacher brought utensils utensils का मतलब यह होता है बरतन ठीक है and twice यानि कि खिलोने from home to teach vocabulary in contextual use यानि कि एक सिक्षक घर से बरतन और खिलोने लेकर के आता है यानि vocabulary सिखाने के संदर में और उन बरतन और खिलोनों के संदर में what are these materials known as यानि कि यह materials किस प्रकार से जाने जाएंगे तो यह realia के नाम से जाने जाएंगे realia का मतलब यह होता है कि वास्तविक चीजों से जोड़ करके बच्चों को बढ़ाना तो option number two realia इसका बिलकुल सही जवाब हो जाएगा अगला प्रशन पूछा किया था तो यह project work है project work सिक्षिका के द्वार दिया जारा है कि बच्चों को पहले ग्रूप में बाट दिया जारा उसके बाद से उनसे कहा जारा कि आप कुछ questions पूछिए और उसके बाद से report तयार करी तो यह project work है option number one इसका बिलकुल सही जवाब हो जाएगा अगला प्रशन पूछा किया था a teacher asks her learners of class three मतलब कि एक कक्षा तीन की सिक्षिका अपने सिक्षार्थियों को कहती है to share in their group about the flowers मतलब अपने ग्रूप में flowers के बारे में चर्चा किजिए grass, घास के बारे में और plant in their neighborhood आप अपने पडोसों में जो आपके पडोस में यह सब चीजे हैं उनके बारे में चर्चा किजिए and on their way to school और घर से school आते समय इन सबी चीजों को देखिए to before teaching the poem एक poem है Defodils के नाम से इस poem को पढ़ाने से पहले यह गतिविदी करने के लिए उनको सिक्षिका के द्वरा कहा गया है तो what is she trying to do यानि कि वह सिक्षिका क्या करना चाहा रही है तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number 2 देखिए connecting the previous knowledge यानि बच्चों का जो परिवेश से नालेज आया हुआ बच्चे अपने आस पड़ोस में grass यानि की घास फूल और plants के बारे में जानते हैं तो उनके previous knowledge पूर्व ज्यान को classroom teaching and knowledge से जोड़ने के लिए यानि की connecting the previous knowledge with the classroom teaching knowledge option number 2 इसका बिलकुल सही जवाब हो जाएगा दोस्तों में पेपर के बिलकुल अंतिम पड़ाओ में आ चुके हैं अभी तक का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट के मादेम से जरूर बताईगा क्योंकि आपका एक कमेंट मुझे मोटिवेट करेगा ऐसे ही मतुपूर वीडियो लाने के संदर में इस पेपर का अंतिम प्रशन पूछा गया था which of the following statement is true of learning language यानि कि किसी भासा को सीखने के दोरान इसमें से कौन सा statement सही है पहला दिया गया है reading develops before writing यानि कि पढ़ना लिखने से पहले होता है और दूसरा विकल्ब देखें learners need to write before reading यानि ये कहा जा रहा है कि माल लिजे कोई अक्षार लिखा हुआ जैसे ये अंग्रेजी का पेपर है तो माल लिखने कोई alphabet के हो गया ठीक है तो ये कहा जा रहा है कि learners need to write पहले वो लिखना सीखेगा लिखना सीखना चाहिए तब पढ़ना सीखना चाहिए अब बताइए ये बच्चे को पता ही नहीं है कि ये क्ये है जब पता ही नहीं तो क्या वो लिख पाएगा मतलब कि कहीं न कहीं वो पहले जानता होगा कि ये क्ये है तब ही तो पढ़ेगा और जब पढ़ेगा तो समझेगा और समझेगा तो फिर कापी में लिख पाएगा यानि कि दोनों प्रक्रिया एक दूसरे से interconnected है कोई भी प्रक्रिया पहले या फिर बाद में नहीं होगी तो पहला और दूसरा दोनों विकल्प गलत हो गया चौथा देखिए आप्शन नमर तीन देखिए यहीं आपका सही उतर हो जागा रीडिंग और राइटिंग डेवलप्ड डेवलप्ड कॉन करेंटली यानि दोनों जो कौशल है रीडिंग और राइटिंग एक सांथ विक्सित होता है कहने का मतलब कि देखिए भाशा के चार कॉशल बताएगए है रीडिंग राइटिंग लिसनिंग और ये श्likeन तो चारो का एक करम जरूर है लेकिन चारो इंटर कनेक्टेड हैं चारों अंता क्रिया के माध्यम से ही सीखे जा सकते हैं, मतलब सभी एक दूसरे के साथ, एक साथ मिले जुले तरीके से सीखे जा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि पहले आप केवल सुनना सीखेंगे, उसके बाद बोलना सीखेंगे, उसके बाद पढ़ना सीखेंगे और अंत में ज़रूर है लेकिन सभी एक दूसरे से इंटर कनेक्टेड है एक साथ ही चलते हैं तो option number 3 इसका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर पूरा paper solve हो चुका है आपको ये वीडियो कैसा लागा कमेंट के माद हैं से जरूर बताएगा साथी सीटेट दिसंबर 2021 क के सभी शिफ्टों के paper का complete solution देखने के लिए इस वीडियो का description जरूर चिक करिएगा और अगर चैनल पर ना है तो subscribe जरूर कर लिजेगा सीटेट की बहतरिन तरीके से तैयारी करने के संदर में इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद भगवान कर करे आपका दिन सुब्भ हो